क्या दोस्तों आपी अपने मोबाइल में वोर्टसप को चिपाना चाहते हूँ या वोर्टसप को हाइड करना चाहते हूँ तो दोस्तों किस परकार कर सकते हैं हम आज की इसी वीडियो में जानेंगे एक सैस्केब ने मेरे को कमेंट करके बताया था कि मैं अपनी गल्फेंड से या अपनी बॉइफेंड से बात करता हूँ तो अपने मोबाइल में वोर्टसप को कैसे हाइड कर सकता हूँ तो दोस्तों आप इसी वीडियो को एंड तक देख लेना मैं आपको सरल तरीका बताऊंगा तो आप भी अपने मोबाइल में वोर्टसप को हाइड करना या चिपाना सीख जाओगे तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अभी तिक आपने इस चैनल को सासक Completely कर देना और आपको पासमें गंटी दिखाई देरी उससी गंटी को ओल्पर प्रेस कर देना उसके बद गैस आप अपने मोबाइल में आपके पास में कौन सा भी मोबाइल होगा उससे मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेना और दोस्तों अब भी तिक आपने मेरे वोडसाप चैनल को जोईन नहीं किया तो दोस्तों आप वीडियो देख रहेंगे तो वीडियो के टैटिल पर कलीक कर लेना और दोस्तों आपको आपने निचे लिंक दिखाए दरी उस से लिंक पर कलिक करके आप मेरे वोर्टसप चैनल को जोइन कर सकते हो उसके बद गयस आप अपने मोबाइल में सेटिंग को ओपन करके आपको आपको सर्च बार का आइकन दिखाए दरा उस पे टेप कर लेना जैसे फैंस आप कहाँ पर दिखाए दरा मैं एप से टाइप कर लेता हूँ उसके बद गयस आप अपने मोबाइल में एपस को ओपन कर लेना जैसे फैंस आप कहाँ पर दिखाए दरा मैं एपस को ओपन कर रहा हूँ तो गयस आपको इस परकार का इंटरपेस से हो रहा है को open कर लेना सबसे भिले आप अपने mobile में epsilon का button होगा उसको आपको open कर लेना इसके अपने mobile में आप का आप पर दीक यज़रा hidden application उस पर आपको tape कर लेना और आप जिस भी application को hide करना चाहते हो जाट को छीपाना चाहते हो तो rappelle उसको आपको ओन कर लेना जैसे फेंस आपका अपर दिक़्ा दे रहा अभी मैरे माझे दो वोर्सव एप्लीकेशन चल रहे है जैसे फेंस आपका अपर दिक्क़्ाईदा मैं बाहर आ जाता हूं और घैस आपका अपर देखा दे circuits चल रहे है तो मैं second workshop channel को मैं कैसे hide कर सकता हूँ जैसे friends आपका आपड़ निचे interface कर लेना और दोस्तों आपका आपड़ दिखाए दरा वोर्टसब में इसको own कर लेता हूँ जैसे इसको own करने बाद गयाँ आपका आपड़ दिखाए दरा मेरे mobile में वोर्टसब application थी वो hide हो चुकी है तो दोस्तों आप भी अपने mobile में किसी भी application या वोर्टसब को hide करना चाहते हूँ तो इस पर कार कर सकते हूँ जैसे मैं इसको वापिस unhide करना चाहता हूँ तो guys इसको own कर लेना उसके बद गयाँ आपको इसको disable कर लेना जैसे इसको disable करोगे तो अपने mobile में वोर्टसब application होगी वो वापिस आजाएगी और आप किसी भी चेट में बात करना चाहते हो तो भी इसको continue कर सकते हो तो चलिए दोस्तों ये वीडियो आपको useful लगी तो वीडियो को like जू कर देना और फेंड से वीडियो कैसी लगी वीडियो के निचे कमेंट करके जरूर बताना और दोस्तों आप इस चनल पे नए हो तो चनल को subscribe जरूर कर देना वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत दन्यवाद